शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। हुड़केश्वर रोड स्थित ढगे बंगला परिसर में भव्य प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था, लेकिन लॉकडाउन लगने से और शहर में मूसलाधार बारिश के साथ आंधी तूफान आने से प्रदर्शनी में हिस्सा लेने वाले दर्जनों स्टॉल धारकों का लाखों का नुकसान हुआ है। आइए देखते हैं इस बारे में हमारे संवाददाता संजय मीरे की रिपोर्ट।
शहर के जानवी इवेंट्स मैनेजमेंट की ओर से हुड़केश्वर के ढगे बंगला परिसर में nagpur प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था, लेकिन लॉकडाउन हो जाने से इस nagpur प्रदर्शनी को बंद करना पड़ा, जिससे लाखों का नुकसान इस nagpur प्रदर्शनी में भाग लेने वाले तकरीबन 70 से 80 स्टॉल धारकों का हो गया है। इस प्रदर्शनी की शुरुआत 13 मार्च से की गई थी। इस nagpur प्रदर्शनी में तकरीबन nagpur के अलावा मध्य प्रदेश, कलकत्ता, यूपी, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र के कई स्टॉल धारकों ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया था। लेकिन corona वायरस की वजह से तारीख 14 मार्च से शहर में लॉकडाउन जारी किया गया, जिससे इन स्टॉल धारकों का लाखों का नुकसान हुआ है। इस स्टॉल में प्रॉपर्टी, आर्टिफिशियली ज्वेलरी, कपड़ा, गृह उद्योग, हाथमाग, हैंडीक्राफ्ट वस्तुएं, इलेक्ट्रॉनिक वस्तुएं के साथ साथ इस nagpur प्रदर्शनी में आने वाले ग्राहकों के लिए अमेजन पार्क और फूड जोन की व्यवस्था अच्छे से की गई थी। एक तरफ लॉकडाउन की मार झेल रहे इन लोगों का माल आंधी तूफान और बारिश में पूरी तरह से जमींदोज हो चुका है, इससे उनका लाखों का नुकसान हुआ है। दर्शकों, INBCN की टीम इस समय में हुड़केश्वर परिसर के ढगे के बंगले के पास खड़ी है, जहां पे ढगे के बंगले के बाजू में कुछ ऐसी 2-3 एकड़ की जगह है जहां पे प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। जी हाँ, मार्च महीने में पूरे भारतवर्ष से कई ऐसे लोग आए थे जो अपने वस्तुओं को लेकर यहाँ पे प्रदर्शनी करने के लिए आए थे और इस प्रकार का एक सेटअप भी यहाँ पे खड़ा कर दिया गया था। लेकिन लॉकडाउन चला, लॉकडाउन चलने से ये पूरा कामकाज वहीं पे जो की तो स्थिति में बना रहा। उसके बाद आंधी तूफान आया और आंधी और तूफान ने इस कदर इन लोगों को झकझोर के रख दिया कि उस आंधी तूफान के आगे इनके जो कामकाज के जो आशियाने छोटे बड़े जो थे, आप देख सकते कि वो जमींदोज हुए हैं। ये तमाम लोग यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं जो कामकाज करते हुए नजर आ रहे हैं। कई टीन के शेड, कई ऐसे टेंट इस हवा आई हुई ह-, आंधी और तूफान के आगे में जमींदोज हो गई है। इसके नीचे कई ऐसा जो चीज़ें थी जो ग्राहकों के लिए बेचने के लिए लाए थे, क्राफ्ट था, कुछ ज्वेलरी थी, खान-पान की चीज़ें थी। भारतवर्ष में जितने प्रचलित जो वस्तुएं वो तमाम तमाम वस्तुएं यहाँ पे बेचने के लिए बड़ी संख्या में लाई गई थी। और जो दर्शक आने वाले थे यहाँ पर, उन लोगों के लिए आ, मैं थोड़ा हमारे कैमरा पर्सन सुभाष से कहना चाहूँगा। सुभाष, आप थोड़ा पेन करके बताइए कि यहाँ पे एक झूला लगा है, इस झूले पे फिर लोग आके अपने परिवार के साथ इस प्रदर्शनी का आनंद लुत्फ उठाते हुए नजर आए रहते हैं, मगर वो भी नहीं हुआ। आप देख सकते हैं कि छोटे बच्चे अक्सर इसी प्रदर्शनी में आके यहाँ पे बैठ के इस तरह के गोल राउंड लगाते हुए बड़ा आनंद ले सकते थे, मगर वे भी नहीं ले पाए। और ये पूरा जो सेटअप जो खड़ा किया है, इसके लिए लाखों रुपए लग चुके हैं और कई दुकानदारों को माल बारिश से खराब हो चुका है। एक तरफ लॉकडाउन, कोरोना वायरस, इन्होंने लोगों को परेशान करके रखा है, तो वहीं दूसरी ओर नेचर, आंधी तूफान ने भी इन्हें झकझोर के रख दिया है। ऐसे में ये गरीब लोग जाए तो जाए कहाँ, ये सवाल अब भी बरकरार है। क्या जिला प्रशासन इनकी मदद करेगा, क्या इन्हें न्याय देगा, ये एक देखने वाली बात होगी। अब हम आपको सीधा ले जा रहे हैं उन लोगों की ओर जो आंधी तूफान से और लॉकडाउन के चलते प्रभावित हुए हैं, उनसे हम बात करते हैं। आइए हमारे साथ।
सर, हमने ये इवेंट लगाया था मार्च महीने में, चौदह मार्च को लगाया। चौदह मार्च के बाद में वो पंद्रह तारीख को लॉकडाउन हुआ है। तो ये हमारा पूरा सेटअप जैसे कि वैसे ही लगा था। तो इसमें कैसे पूरा लगने के बाद में एकाएक ही ऐसे लॉकडाउन सरकार ने ये किया है, तो इससे हमारा काफ़ी नुकसान हुआ है। सब बाहर से, एमपी से, यूपी से सब स्टॉल वाले आए थे और इतना बड़ा सेटअप है, जैसे अम्यूजमेंट पार्क हमारा जो लगा हुआ है, तो ये लगा हुआ है और उसके बाद में एकाएक ही बंद करने के वजह से हमारा काफ़ी नुकसान हुआ है। स्टॉल वाले हमारे यहाँ पे चार दिन रुकने के बाद में जो जा सकता था वो यहाँ से चले गए, जो यहाँ पे नहीं जा सकते थे वो जैसे रुक गए, जैसे तीस तारीख के बाद लॉकडाउन खुलेगा ऐसे करके बोला था, तो उनको ऐसा लगा शायद तीस तारीख को लॉकडाउन खुल जाएगा, तो काफ़ी लोग यहाँ पर रुके हुए थे। और उसके बाद में पूरा एक दो महीने के लिए जैसे लॉकडाउन टप्पे टप्पे में जैसे उन्होंने किया, तो वो जो यहाँ पे जो लोग रुके हुए थे वो जा नहीं पाए। उसके बाद में ये जो आंधी तूफ़ान, इसके वजह से उनका सामान यहाँ पर रखा हुआ था, उसके वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है और उनको खाने के जैसे बहुत तकलीफ़ हुई है। तो जहाँ जहाँ से मदद हो सकी वहाँ वहाँ से हमने मदद की, लेकिन उनका जो काफ़ी यहाँ पे जो सामान रखा हुआ है, जैसे आप देख सकते हैं, वो काफ़ी नुकसान हुआ है। तो उसकी भरपाई हम ऐसा चाहते हैं कि कुछ ना कुछ सरकार हमें इसके लिए मदद करे।
सरकार कहीं ना कहीं मदद करे, ऐसी गुहार इन्होंने लगाई है। सर, आप क्या कहना चाहोगे?
सर, मैं एक स्टॉल होल्डर हूँ। पिछले कई सालों से हम लोग प्रदर्शनी में स्टॉल लगाते हैं। शहर के अलग अलग राज्य में जाके हम लोग स्टॉल लगाते हैं। पिछले कई सालों से हमारा गुजारा इसी से होता है। हम जब यह हुड़केश्वर प्रदर्शनी में स्टॉल लगाने के लिए आए तो कोरोना नामक महामारी का कोई भी जिक्र नहीं था। कोरोना नामक बीमारी आएंगी और सब ये सब बंद होगा, ऐसे कहीं भी कई हालात नहीं थे। दो तीन दिन चार दिन यहाँ पे खड़े रहने के बाद ये महामारी का सब पता चला और प्रशासन की तरफ से सब बंद करो, बंद करो, बंद करो, इस प्रकार से जो मुहर हुई, तो उस प्रकार से हमारा सभी नुकसान हुआ। आप देख सकते हैं माल का भी नुकसान हुआ, प्रशासन की तरफ से, corona महामारी की तरफ से तो नुकसान हुआ ही हुआ है, जो नैसर्गिक विपत्ति आई उससे भी हमारा काफ़ी नुकसान हुआ है। तो हम चाहते हैं कि प्रशासन हो, जिला प्रशासन हो, कुछ तो भी हमारी दखल ले, कुछ तो भी हमारी दखल ले और इसके बारे में कुछ तो भी मदद करे।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो हमारे जो स्टॉल महिला जो रुके हुए थे यहाँ पर, सत्तर अस्सी स्टॉल वाले थे, महिला थी, बुकिंग वाले हैं, उनको अभी आगे में अभी यहाँ से स्टॉप हो गया है सब। और आगे में कुछ ना कुछ इनके लिए होना चाहिए। बस यही दरख्वास्त करना चाहता हूँ मैं सरकार से।
कितने लाखों का नुकसान कितना हुआ?
कम से कम सात से आठ लाख रुपए लगे थे मैडम के पूरे यहाँ पर। और मैडम ने जो उनका पैसा खुद का नहीं था, वो भी इधर उधर से करके ये सेटअप करते हैं और हम उनके साथ में ही चलते हैं सभी लोग।
इन लोगों की जो ज़िंदगी है, एक तरफ corona वायरस ने तो इनके नाक में दम करके रखा ही रखा है, लेकिन जिस प्रकार से आंधी तूफान ने इनके कामकाज को जो ज़मींदोज़ किया है वो भी काफ़ी दुखदाई है। ऐसे में इन लोगों की पीड़ा आखिरकार कौन सुनेगा, ये दर्द उनमें लोगों उन लोगों में था और उन्होंने जिला प्रशासन से अब ये गुहार लगाई है कि उन्हें मदद करे। तकरीबन आठ से नौ या दस लाख का इनका नुकसान हुआ है। कई परिवार बेघर हो चुके हैं, दाने दाने के लिए वे लोग मोहताज हुए हैं, खाने के लिए उनके पास अनाज नहीं है, हाथों को काम नहीं है। ऐसे में लोकतंत्र में जीने वाले इस लोगों को आखिरकार कैसा न्याय मिलेगा, एक सोचने वाली बात है। लेकिन जिला प्रशासन अपनी ओर से इन्हें मदद करे और इनकी मांगों को पूरा करे और इनके ऊपर में जो संकट आया है, जो बाधाएं आई है, वो दूर करने के लिए इनकी पूरी सहायता करे। यही समय की मांग सब लोग जिला प्रशासन से कर रहे हैं। nagpur के हुडकेश्वर परिसर से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.